Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 77 है। एंड दोस्तों, badminton से जितने भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे रखा गया है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर MCQ सीरिज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है, badminton के शटल कॉक में पंखों की संख्या कितनी होती है? तो कितनी होती है badminton के शटल कॉक में पंखों की संख्या? 16 होती है। ठीक है, ये पंख बत्तख के पंख से बने बनाए जाते हैं। नेक्स्ट है, शटल कॉक का कुल वजन कितना होता है? तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, चार दशमलव सात पांच से पांच दशमलव पांच जीरो ग्राम। एंड दोस्तों, जो badminton की ग्राउंड की लंबाई चौड़ाई होती है वह युगल के लिए चौवालीस गुणे बीस फीट एंड एकल के लिए चौवालीस गुणे सत्रह फीट का होता है। एंड रैकेट का वजन 80 से 100 ग्राम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युगल स्पर्धा के लिए किसी badminton कोर्ट का आकार क्या होता है? तो option number C correct answer है, चौवालीस गुणे बीस फीट, चौवालीस फीट लंबा एंड बीस फीट चौड़ा। यानी दोस्तों मीटर में करेंगे चौवालीस फीट यानी तेरह दशमलव चार मीटर लंबा एंड चौड़ा बीस फीट यानी कि छः दशमलव एक मीटर। वहीं एकल के लिए चौड़ाई सत्रह फीट हो जाएगा यानी पाँच दशमलव एक आठ मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित एरिया को उनके क्रिया के साथ मिलाइए। आपको मिलाना है सही। जैसे कि दोस्तों एक तरफ दिया हुआ है चौवालीस गुणे बीस फीट, तो इसमें आपको मिलाना है चौवालीस गुणे बीस फीट किसका मेजरमेंट है दोस्तों? ग्राउंड का, तो badminton का है, तो पहला का ई हो जाएगा। एंड दूसरा है सौ गुणे सौ यार्ड्स गुणे सत्तर यार्ड्स, ये किसका मेजरमेंट है? तो फुटबॉल का है, तो दो का सी हो जाएगा।
एंड सौ गुणे साठ यार्ड्स किसका मेजरमेंट्स है? हॉकी का, तो तीन का ए हो जाएगा। एंड अठहत्तर गुणे छत्तीस फीट किसका मेजरमेंट है? ग्राउंड का, तो टेनिस का है, लॉन टेनिस का, तो फोर का डी हो जाएगा। एंड पांचवा है अठारह गुणे नौ मीटर किसका मेजरमेंट है? वॉलीबॉल का, तो पांचवा का बी हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, badminton खेल में कौन सा नियम लागू है? तो इसमें से ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, डबल्स मैच में टीम एक सर्विस करती है, डबल्स मैच में टीम एक सर्विस करती है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, badminton में द फ्रेंच शॉर्ट सर्विस परीक्षा सही सर्विस करने की किस क्षमता को मापता है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। जो फ्रेंच शॉर्ट सर्विस टेस्ट है badminton का, वह सर्विस करने की नीची क्षमता को मापता है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। एंड दोस्तों badminton से संबंधित और टेस्ट कौन कौन से हैं, जैसे कि मिलर वाल वाली टेस्ट है, ये badminton से संबंधित है, इसको भी आप याद कर लीजिएगा। एंड लोकार्ट McPherson टेस्ट है and French short service test है, जो कि टेस्ट एंड मेजरमेंट्स के वीडियो में डिटेल में बताया गया है सभी टेस्टों के बारे में। नेक्स्ट है, गोपीचंद किस खेल से संबंधित हैं? तो किससे संबंधित है? badminton से, यानी इनको पी गोपीचंद यानी पुलेला गोपीचंद कहते हैं, ये badminton से संबंधित हैं। वर्ष 2000-2001 में इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न एंड 2009 में द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और सर्वप्रथम badminton में दोस्तों सर्वप्रथम अर्जुन पुरस्कार नंदू नाटेकर को एंड महिलाओं में मीना शाह को दिया गया। नंदू नाटेकर को 1961 में और मीना शाह को उन्नीस सौ बासठ में। badminton में सर्वप्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार एम एस आरिफ को दिया गया है एंड 2020 में गौरव खन्ना को पैरा badminton में द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, badminton के एकल मैच में दोनों खिलाड़ियों का अंक उनतीस बराबर होने पर क्या निर्णय होगा? तो इसका क्या निर्णय होगा? ऑप्शन नंबर सी, प्रथम तीस अंक प्राप्त करने वाला विजयी होगा। यदि दोनों का उनतीस उनतीस नंबर है, बराबर अंक है, तो जो पहले तीस अंक प्राप्त करेगा वही विजयी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। यानी कि दोस्तों यदि उनतीस अंक बराबर है तो पहले जो तीस अंक बनाएगा वो विजयी होगा। एंड अंकों की गणना जो स्कोरिंग होती है नए अंक गणना नियमों के अनुसार जो जीतने वाला संघर्ष जीतने वाला खिलाड़ी अंक प्राप्त करता है, चाहे वह सर्विस करने वाला हो अथवा विपक्षी हो। यानी badminton स्पर्धाओं में एक सेट में 21 अंक, एक सेट 21 अंक का होता है। एक खिलाड़ी अथवा जोड़ी जो पहले 21 अंक बना लेगा उस सेट में विजयी माना जाएगा। खेल में यदि स्कोर 20 अंकों पर बराबर हो जाता है तो खिलाड़ी अथवा जोड़ी पहले दो अंक में बढ़त के साथ जो पहले अंक बनाएगा या जो यानी कि जो पहले 22 अंक बना लेगा वो विजयी होगा, वह उस सेट में विजय प्राप्त कर लेता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, badminton के एकल मैच में दोनों खिलाड़ियों का अंक 20 बराबर होने पर कितने अंक प्राप्त करने वाला खिलाड़ी विजयी होगा? तो 20 प्राप्त किया है तो कितने अंक के बढ़त के साथ दो अंक ज्यादा जो पहले प्राप्त करेगा, यानी कि 22 अंक जो पहले प्राप्त कर लेगा वो विजयी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, badminton रैकेट की लंबाई इससे अधिक नहीं होनी चाहिए। तो किससे अधिक? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, 680 एम एम यानी कि अड़सठ सेंटीमीटर। और इसकी चौड़ाई कितनी होती है? 230 एम एम यानी 23 सेंटीमीटर। और दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय badminton संघ की स्थापना 1934 में हुआ था। एंड दोस्तों badminton को ओलंपिक में शामिल कब किया गया था? उन्नीस सौ बानवे बार्सिलोना स्पेन में। एंड एशियाई खेलों में कब शामिल किया गया था? उन्नीस सौ बासठ जकार्ता इंडोनेशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, badminton नेट की ऊंचाई होती है। तो badminton नेट की कितनी ऊंचाई होती है दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, पांच फीट एक इंच यानी एक दशमलव पांच मीटर। यानी कि दोस्तों इसको दो प्रकार से पूछा जाता है कि नेट की, badminton नेट की ऊंचाई किनारों पर कितनी होती है? तो किनारों पर होती है एक दशमलव पांच पांच मीटर यानी कि पांच फीट एक इंच, और बीच में होती है एक दशमलव पांच दो चार मीटर यानी कि केवल पांच फीट। ठीक, एंड वहीं पे नेट की लंबाई पूछेगा तो कितना होगा दोस्तों? बीस फीट इस नेट की लंबाई होती है। ठीक है, और चौड़ाई दो फीट छह इंच, दो फीट छह इंच होती है यानी छिहत्तर सेंटीमीटर। नेक्स्ट है दोस्तों, श्रीकांत बख्शी जुड़े हुए हैं, किससे जुड़े हुए हैं? तो badminton से। नेक्स्ट है, मीना शाह किस खेल से संबंधित हैं? तो मीना शाह भी badminton से संबंधित हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। यानी मीना शाह भारत की राष्ट्रीय badminton चैंपियन थी। इन्हें उन्नीस सौ बासठ में अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया और इनकी मृत्यु हो गई 10 मार्च 2015 को। नेक्स्ट है, दीपांकर भट्टाचार्य किस खेल से रिलेटेड है? तो किससे रिलेटेड है? badminton से। ये मूल रूप से गुवाहाटी असम के रहने वाले थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश पादुकोण किस खेल से संबंधित है दोस्तों? तो ये आप सबको पता है, वेरी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं ये, badminton से संबंधित है। एंड 1980 में ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप का खिताब जीतकर यह कारनामा करने वाले प्रथम भारतीय बने, यानी ऑल इंग्लैंड चैंपियन का खिताब जीतकर ये पहले खिताब जीतने वाले भारतीय हैं। ये क्वेश्चन इस बार आया था। एंड इन्हें 1982 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ऑल इंग्लैंड badminton प्रतियोगिता जीतने वाला प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन था? तो Prakash Padukone, option number D. And next question है दोस्तों, इसी से रिलेटेड, यह कौन सा प्रथम भारतीय खिलाड़ी है जिसने ऑल इंग्लैंड badminton प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया? तो प्रकाश पादुकोण। यही क्वेश्चन दोस्तों तीन बार पूछा है, 2001, 5 और 17 में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कप महिला badminton विश्व कप प्रतियोगिता में प्रदान किया जाता है? तो कौन सा कप दोस्तों? Uber cup. उबेर कप महिला badminton में प्रदान किया जाता है। यह क्वेश्चन भी इस बार भी पूछा था दोस्तों। उबेर कप महिलाओं की विश्व कप टीम प्रतियोगिता है। यह एक अंतर्राष्ट्रीय badminton प्रतियोगिता है जिसमें badminton, जिसमें विभिन्न देशों की राष्ट्रीय महिला badminton टीमें हिस्सा लेती हैं। पहली बार इसका आयोजन वर्ष उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में किया गया। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी से यह प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर होने लगी। इस प्रतियोगिता का नाम पूर्व ब्रिटिश महिला badminton खिलाड़ी बेट्टी उबेर के नाम से इस प्रतियोगिता का नाम उबेर कप रखा गया है। किसके नाम से? बेट्टी उबेर के नाम से। नेक्स्ट है, थॉमस कप का संबंध है किससे संबंध है दोस्तों? badminton से है, बट किससे है? पुरुष से है। थॉमस कप, उबेर कप दोनों वेरी इंपॉर्टेंट है, हर बार आते हैं। तो उबेर कप महिला से संबंधित है, उन्नीस सौ सत्तावन में, छप्पन सत्तावन में शुरू हुआ और थॉमस कप उन्नीस सौ अड़तालीस में शुरू हुआ। यानी कि दोस्तों थॉमस कप का संबंध पुरुष से badminton से है, उबेर कप का संबंध महिला badminton से है। ठीक है, अन्य कपों में जैसे कि थॉमस कप, उबेर कप हो गया, Narang cup, Yonex cup, Diwan cup, challenger cup, Chadha cup, ये सब मुख्य मुख्य कप हैं badminton से रिलेटेड। नेक्स्ट है, अमृत दीवान कप संबंधित है, किससे संबंधित है? badminton से। नेक्स्ट है, ब्लैक कार्ड निम्न में से किस खेल का विनियामक विकल्प है? तो ब्लैक कार्ड किसका विनियामक विकल्प है दोस्तों?
यह है आपका बी, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। यह तलवारबाजी यानी फेंसिंग और badminton दोनों का विनियामक विकल्प है ब्लैक कार्ड। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Badminton से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे वो सभी क्वेश्चंस यहाँ पे रखे गए थे। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और बने रहिए इस चैनल पे, जिससे आपको टॉपिक वाइज सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी वीडियोज मिलेंगे। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।